मुझे नहीं जाना है एडिविकेशनल ट्रिप में लेकिन ऐसा क्यों हो विवान? उलन किले की यात्रा तो बहुत ही रोचिक रहेगी इतिहास के बारे में तुम्हें नहीं नहीं जानकारिया मिलेंगी लेकिन बालपरी मुझे हिश्टी बहुत बोरिंग लगता है और अगर में ट्रिप पे काया तो मेरी बालवीर वाली रिष्पांच इप लेटे का क्या होगा हाँ? उसके लिए तो सीनर बालवीर है ना? अनन्या दीदी, आपी विवान, उससे भी जादा जरूरी बात ये है कि तुम्हारी स्कूल की परिक्षाई पास आ रही है आपको ये ने-ने शोका-चसका कहा से लग जाता है? मेरा मतलब ये है क्या? ये जादो इचावी ये अंत्रह तवा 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 है? हारी ये, मेरा जाए! अलो जाओ! अलो, तवा है ये ने की तश्विर निकालता है, ये यांत्रह परणाचा मेरे भी एक तस्विर छीचे ला हाहा ये! मजा लेने ही नेनेते विवान, मैं क्यू करूंगा परियोस से तुमारी शिकाई? अरे, विवान, मैं तो तुम्हें चुट्टी दे रहा हूं, गुमने का मौका दे रहा हूं, पढाई करने का मौका दे रहा हूं, तो तुम्हें तो इस अप Powzitively लेना चाहिए, और मुझे तो दन्यओना बहलना चाहिए. ठांक्स और हिस्टी ट्रिप के लिए है हा, नो थांक्स और दिभु भाइया मुझे न आपने बात यह नहीं करनी कट्टी अरिप, भिवान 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 भुको अगर तो बरिख्शा की तियारी नहीं करोगे भाइया आपने रहने ही दो आप जो बोलो के वो मुझे तो सुनना ही पड़ेगा, क्योंकि मैं तो छोटा हूँ और अब बड़े हो, आप छोड़ी ही दो. अरे, बिवान! मा ये पॉट्ट। बैमार के हाथ में ये कौन सा यंत्रा है? कि वे कॉन सा यंत्रा है? कि वे कॉन सा यंत्रे? मुझे तुमसे ये उमीद नहीं थी भेमार। अगर तुम परियों के जादू चित्र के साथ साथ बालवीरों का भी चित्र ले आते तो मेरी योजना को सफल होने से कोई नहीं लोग सिकता था। जो बेगड़ गया उसे बदलाने ही जा सकता। तो जिस बारे में कुछ कर नहीं सकते हैं, उस बारे में बात करके समय विर्थ करने की ज़रूरत है नहीं। हाँ फेरानी, फटेवे दूद पर रोड़ाने ही चाहिए बल्कि उसका पने बनाने ना चाहिए। इसा महें नहीं बोल रहा हूँ, मैं तो यह बोल रहा था कि इस जादरी छबी से ऐसा क्या कमाल करने वाली है आप। ज अजो कि उना चाहिए। अरे बहराने आप इस वीर लोग की मुसिबत को यहां पर क्यों लेकर आई? यह मुसिबत नहीं है तौबा तौबा बलकी वीर लोग के अंत की शुरुआत है तो बच्चे लोग यह है बुलंद किलाद्वार अच्छा है ना? आज आम यही देखेंगे आजाओ कमान इन चाह मेबान तुझे देखके तो ऐसा लग रहा है कि तो हिस्ट्री ट्रिप में नहीं चौदा साल के वनवास में आया है दीदी वनवास बिना एस हिस्ट्री ट्रिप से जादे इंट्रेस्टिंग होता है क्योंकि वावे जंगली जानवर होते है घर बनाना पड़ता है आप जलानी पड़ती है शिकार करना होता है लेकिन यहां हिस्ट्री ट्रिप में बस पास्ट की बोरिंग बाते सुनों शर ऐसिए भूद में रहिए हाँ यूगाट इडरैट, सेल्वी ले रहे आयों ये ये स्ट आयों फॉरो्ड बच्छों आजो वैसे भीवान, मैं राद बोलॉ जा दीदी? लू इस ट्रिप पर भूर नहीं होगा जा ये से? क्योंकि पाथ और सर के साथ कब क्या दुर्गटना गट जाए, किसी को नहीं बता, वो इतना अक्सिडेंट प्रोन है कि उनी से तेरा एड्वेंचर हो जाएगा, हाह, you are right दीदी, so चल, अब बोल मत हो, और ट्रिप एंजॉय कर, खुशी, आई! शौरिय, जी कैसे यंत्र है? ये तो कोई छाया चित्र निकालने का यंत्र लगता है ये केवल एक यंत्र नहीं है वालवीर, ये एक तरह का कुपता थियार है ये ये और एक गुपता थियार, लेकिन इस हथियार की मदद से ऐसा कौन सा आक्रमन किया हैं पर्तिम्ना साने, जिसका असर अभी तक दिख भी नहीं रहा बंपरी, ये ज झाओर मेरे की लोता है परियो? अप्प, यह क्या हो रहा है आपका? यह क्या हो रहा है? यह हमारे हेर्ट्यूबाइट हो रहे हैं? परियो, यह आप सब के बाल सफेद क्यों हो रहा है? यह उर्या, परियां तो कभी व्रित नहीं होती है कहिए, तिमनासा का अक्रमन तो नहीं है? इस कार्थ यह है कि तिमनासा ने जादूई छवी यंत्र से परियों पर समय रेत का जादू किया है अब जैसे जैसे परियों की छवी इस रेत के नीचे दबती जाएगी वैसे ही वहां उन असली परियों की उम्र हर एक पहर में एक हजार साल तक बढ़ती चली जाएगी है इसका मतलब परिया दो पहर में दो हजार साल बूरी हो जाएगी और उनकी शक्तिया कमजर होती जाएगी हाँ और जब रेत घड़ी का नीचे का हिस्सा पूरा भर जाएगा तब परियां है उनकी सारी शक्तिया खत्म हो जाएगी और वो आम इंसान की तरह हो जाएगी उड़ी शौरी समयरेत की असर को रोकने का कोई न कोई रास्ता तो होगा उपाय है और उस उपाय का नाम है गुरू ज्यानी आ अाउ इडता ऑल बता प्रच्छे लोग इस किले का थोड़ा हिस्सरी बताता हूं, मेनी येर्स बैक इस किले में एक गुरू ग्यानी थे और उन्हें हर टोपिक का नौल इस्था जैसे स्पेस, मास, फिलोसफी, जोग्रिफी, और रिंकू, हमें पता है, कुमारा नाम तो रिंकू ज्यानी होना चाहिए लेकिन इस स्ट्रिप पर टीचर में हो, ओके? सॉरी सर, आम रिली सॉरी, सॉरी गाइस तो बच्चो, गुरू ग्यानी के पास एक ऐसा सीक्रेट नौलेज था, जिसे अगर कोई गलत आदमी सीख लेता तो तो पूरी हुमानिटी के लिए डेंजर हो सकता दा Rinko? गुरू गाइस, तो गुरू ग्यानी के इस सीक्रेट नौलेज को कोई उनसे ड्शिंगना चाहता था कौन सर? महाबली. गुरुग्यानी ने अपने इस सिष्य को अपनी सारी विद्याईं सिखाई थी. केवल एक विद्या छोड़के. वो कौन सा सीक्रेट नौलिग था पार्तो सर? जो गुरुग्यानी महाबली को नहीं सिखाएना चाहते थे? वो सीक्रेट नौलिग था कभी बूढ़ान होने की विद्या. कुल! उस विद्या को सीखके, महाबली हमेशा के लिए यंग और पार्फुल रहना चाहता था. पर गुरुग्यानी को डर था कि कहें उनका ये स्टूडेंट महाबली उस ज्यान का उस विद्या का गलत इस्तिमाल लख रहे. जब महाबली को वो सीकेट नौलिज नहीं मिला, तब उसने क्या किया? उसने एक अन्थिंकेबल काम किया. महाबली ने अपने ही गुरु का अठाक कर दिया. और पुरे एक महिने तक उन दोनों के बीच खमासान लड़ाई चली. एक महिने तक? लेकिन शार्या, मैंने तो सुना था कि गुरुग्यानी के पास अपने शत्रूओं के मन के विचार पढ़ने की शक्ती थी. तो बिर एक महिने तक उन महाबली के साथ क्यों लड़ते रहे? क्योंकि उनका शिश्य महाबली बहुत ही चतुर था. उसने गुरुग्यानी के मन को पढ़ने वाली शक्ती का सामना करने के लिए एक विशेश कवच बना लिया था. जिसे पहनने के बाद गुरुग्यानी की शक्तियां उसके उपर काम नहीं कर सकती थी. तो बच्चे लोग, ये है वही मुकुद. वाव! No, sir. Sir, ये वो मुकुद नहीं है. ये उसकी कॉपी है. असली मुकुद तो महाबली के साथ जमीन में धस गया व्या, sir. I know Romokonto. Excuse me, sir. मेरा अनम Romokonto नहीं है, रमकान थे. बच्चे लोग, तुम लोग ये एक्स्प्लोर करो. इसके बाद, sir, लाइब्रेरी आना. वहाँ गुरू ग्यानी और महाबली के बारे में लिखी हुई बहुत सारी किताब हैं. Okay, sir. Hey. Hey. Sutli, वो देख. Guru ग्यानी ने अपना सारा ग्यान एक किताब में लिखा था. और महाबली उस किताब को अपने गुरू से छीनना जाता था. ताके वो हमेशा गिवा और शक्तिशाली रहने का रहसे सीख सके. तो आखिरकार इस एक महिने लंबी युद का नतीज़ा क्या निकला? Guru ग्यानी भी खुद को और महाबली को समाधी में लीन कर लिया. समाधी से जागृत करना होगा. लेकिन कैसे शौरी? इस जीवा की अंत्र से अगर तुम बुलंद किले के नीचे तबी गुरुग्यानी की समाधी को स्पर्श करोगे तो वो जाकृत हो जाएंगे. जिसके बाद मैं उसे समेरेत का तोड लूँगा और मा और परियो को ठीक कर दूँगा. लेकिन इस जीवा की अंत्र का स्पर्श गलती से भी महाबली को नहीं होना चाहिए. वरना अनर्थ हो जाएगा. क्योंकि उसके रक्षा के बच को वीर लोग के जादू से नहीं बेदा जा सकेगा. शिदा मत कीजिए शौरी. मैं इस बात का धिहन रखूंगा. माँ अशिर्वादीजी कि मैं इस कारे में सफल होकर लाटूं. अपना थेहाँ जखना बादीर. अजये थिए. अइपर्या बूरी! पर्या बूरी! एक बार ये परियां बूढ़ी और कमजोर हो जाएं तो उसके बाद वीर लोग की सारी शक्तियां कमजोर हो जाएंगे आपको क्या लगता है कि बालवीर चुपचा बैठा रहेगा और आपके ख्यारी पुड़ाओ को पकने देगा मेरे ऐसा महें नहीं ओड़ रहा हूँ मैं तो भेमार तुम जाकर पता करो कि उस बालवीर में शौर्य के साथ मिलकर मिरीज जादू को तोड़ने का क्या तोड़ निकाला है जिंता मत करो तुम नासा बालवीर के हर तोड़ को मैं तोड़ के रख दूंगा इसलिए तु तु मुझे बहुत पसंदो वेमार क्योंकि तुम कि इसी भी तरह के खत्रे का साथ ना करने के लिए हमेशा तयार रहते हैं लेकिन मैं अपने छोटे पैरों से इसनी लंबी यास्रा करने के लिए बिलकुल तया नहीं हूँ मेरा मतलब यह है कि भेरानी है अभी बालवी कहा है यह अगर हमें पता चल जाएगा तो हवारा समय परबाद नहीं होगा ना है ना भेराजा इस काले धुए के पीछे जाओ क्योंकि ये काला धुए तुम्हे वहां तक ले जाएगा जहां पर बालवीर है जो धरती के नीचे दबे इस किले में ग्रु ग्यानी की समाधी को ढ़ना होगा बाल भाल पता है कर दो मूए प्रॉपका काकाWW कर दो प्रॉजबाँ अज़ क्र दोर स्यूँग कर दोजबाँ कम दोजबाँ कर दो प्रॉट कर दो गई मेरी कमार अरे तूट गई हड्डिया उर्जे पूर्जे हिल गए सारे अब भराजा मैं क्या करता हूँ रात को थोड़ी मालिश बिलिश कर देंगे क्या मेरी कमार तूट गई बकवास बंद करो औरना गर्दन की अट्टी भी तोड़ दोंगा है मैं ठीक हो मेरी कमार एक दम ठीक हो गई है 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 कैसा विचत्रियंद्र है है पाल भर आप, झाघ को किया पता है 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 आप, जायाव सरी त्ह ङता है करत दो है